सु हल्म दोस्तों स्वागता आप सब्चय को अपने चानल सरकारिड़ी जल्ट में दोस्तों सिव इती यानि की सेंट्रे इंट्रेंस टेस्ट किसी बी स्ट्वेंट को अगर किसी प्लूर्वी प्लस और प्लस यानि 50 से ज्यादा उसमें दिल्ली इनवर्सिटी भी आती है लेकिन जो pattern है जो syllabus है उसको थोरा सा change किया गया तो syllabus में क्या change किया गया किस तरीके सा change किया गया है वो हम इस वीडियो में बात करेंगे तो वीडियो को अन तक देखते रहना ठीक है सबसे पहला चीज कि जितनी जो university है जो इसमें enroll कर रही है वो अपना खुद के syllabus में भी थोरे थोरे changes कर रही है जैसे कि माली जी कि हमें यह जो pattern है इस pattern में हम थोरा सा change करेंगे तो मिली सभी जो university है वो change करते रहती है हाला कि अगर होती है तो update इसका आपको मिलते रहेगा मारे चैनल पे तो subscribe कर लेना दोस्तों अगर आप CVT की त्यारी कर रहे हैं तो आप लोग के लिए unacademy पे है एक बहुत एक अच्छा offer इस offer में आपको save up to 33% on your unacademy CVT plus subscriptions अगर आप CVT का plus subscription लेते हो तो उस पे 33% आपको discount मिलेगा जो कि आपके लिए बहुत अच्छा एक price hike जो है ह इस पे आपको unacademy पे बहुत अच्छे यानि कि best tutor आपको मिलेंगे doubt solving आपको session दिया जाएगा live classes होंगे और बहुत अच्छे से आपको CVT के त्यारी कराए जाएगी ठीक है तो आप जो है free price hiking coming soon यानि कि जल्दी ही जो price hiking है वो आ रहा है इस पे आपको 3 महीने का duration है जो कि आपको plus subscription लेते थे तो आपको 6000 रुपए पढ़ता था ठीक है new prices का लेकि इनके offer में जो चल रहे है प्लस तो इसमे 4400 आपको मिलेगा और आपको 2200 रुपए saving आप करोगे ठीक है यानि कि discount आपको मिल जाएगा दो महीने का अगर लेते हो तो 4800 का पढ़ता है लेकिन अब ए 1200 रुपए में पढ़ेगा इस पर 1600 आपको discount आपको मिलेगा और साथ साथ में अगर आप और अच्छे discount लेना चाहते हो तो हमारा coupon code है उस पर आपको 10% आपको extra मिलेगा मेरा coupon code है सरकार इडियल 10 यानि कि आपको यह जो 4400 है इस पर 10% extra आपको discount मिल जाएगा यानि कि आपको total 43% discount आपको unacademy पे मिल जाएगा ठीक है तो जल्दी जाजे description box में link है आप इसको grab कीजिए और अपने CVT की जो तयारी है वो बहुत अच्छे से कीजिए तो दोस्तो स्लेबस जो है दोस्तो वो जीके की change होई है जानि कि general knowledge की general और general aptitude अगर आपने select किया है ठीक है तो उसकी जो pattern है थोड़ी सी change हो गई है पहले क्या था कि general aptitude में आपको जितने जो category होते थे उनको बांटा गया था ठीक है रिजिनिंग एपरिट्यूड जो questions होते है short question तो यह सब कुछ को बांट दिया गया था ठीक है कि आपको एक category दिया गया है इस category में इतने number questions होंगे उस question में से आपको इतने question करने पड़ेंगे लेकिन अब ऐसा नहीं है अब थोड़ो सा ना change कर दिया गया है यह कर दिया गया है अब सिर्फ आपको साथ से सोरी 75 questions मिलेंगे 75 questions मेंसे आपको 60 questions करने होंगे 75 में से साठ questions करने होंगे जोकि आपको 60 number आने चाहिए 75 में से ठीक है इतना अध्यानगना 60 number attempt आपके होने चाहिए आने चाहिए तभी आप उसी इसको क्रोस कर पाओält ने पहले आता कि पहले आपको हर कैटेगरी में पास होनी परते थी ती-4 इसकी कैटेगरी बनी अपको पास होना पड़ता था लेकिन अब कि न्यूप आपको 75 पैटर्ण के कॉडिंगे उसमें से आपको 76 76 गापनी अपको टिकांड़ थी आप लोग अपने दोस्तों साँ